एक ऐसी लाइन खींची जिससे हमारा देश हमारा देश न्यूक्लियर पावर में विश्व का, यदि ये दोनों देश विभाजित ना हुए होते, सबसे पहला फायदा जो होता वो ये होता, हिंदुस्तान को हुआ ना pakistan को हुआ। इसका फायदा तो दोस्तों हमारे देश के अच्छे नागरिक हों या ना हों, नियम और कानून को ठीक से फॉलो करते हों या ना करते हों, लेकिन उसके बावजूद भी जैसे ही हिंदुस्तान और pakistan की बात आती है ना, हमारे अंदर का देशभक्ति का जज्बा तेजी से बाहर आ जाता है। आपको पता है आज़ादी से पहले ब्रिटिशर्स ने आते ही हमारे देश में फूट डालो शासन करो की नीति को अपनाना शुरू कर दिया था और दोनों के बीच में डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को इंप्लीमेंट करने के लिए वो निरंतर प्रयास करते रहते थे। लेकिन जब सेकेंड वर्ल्ड war हुआ तो उस समय पर ब्रिटिशर्स उसमें हार गए, जिसकी वजह से वो ये समझ गए कि अब लंबे समय तक हम हिंदुस्तान को गुलाम नहीं बनाए रख सकते। इसीलिए उन्हें इंग्लैंड से अपने एक वकील को बुलाया और उस वकील के ज़रिए उन्होंने ये निर्णय लिया कि हिंदुस्तान को दो हिस्सों में बांट दिया जाए, हिंदुस्तान और pakistan. और इस बंटवारे की कैलकुलेशन करने के लिए जो वकील पहली बार भारत देश में आया था उसने केवल जाति प्रथा के आधार पर, मतलब हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी के आधार पर एक ऐसी लाइन खींची जिससे हमारा देश दो हिस्सों में बंट गया। आपको ये पता है कि वो व्यक्ति जिसको इसके बारे में कोई पॉलिटिकल जानकारी नहीं थी, उसने इस देश का विभाजन कर दिया और विभाजन के समय में कुछ राज्य तो बीच में से ही दो हिस्सों में बंट गए। जैसे आपको पता है कि पंजाब pakistan में भी है और पंजाब हिंदुस्तान में भी है। ठीक ऐसे ही kashmir pakistan में भी है और kashmir हिंदुस्तान में भी है। जब दोनों जगह के लोग एक जैसे थे, घर परिवार एक जैसे थे, तो उनके तौर तरीके, काम करने के तरीके, बोलचाल, रहन सहन, खाना पीना सब एक जैसा था। इस विभाजन की वजह से लोग तो अलग हुए लेकिन उनके रिश्ते जुदा नहीं हुए। आज भी भारत के बहुत सारे लोगों के रिश्तेदार pakistan में रहते हैं और pakistan के बहुत सारे लोगों के रिश्तेदार हिंदुस्तान में रहते हैं। जरा सोचिए, यदि ये दोनों देश विभाजित ना हुए होते तो क्या होता। सबसे पहला फायदा जो होता वो ये होता कि हमारे देश की मिलिट्री पूरे विश्व की सबसे ज्यादा पावरफुल मिलिट्री होती, जिसका मुकाबला कोई देश नहीं कर पाता। दूसरा, हमारा देश न्यूक्लियर पावर में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा देश होता और आर्थिक शक्ति के रूप में भी बहुत मजबूत होता। इसके अलावा पिछले 75 सालों में दोनों देशों के बीच कई बार युद्ध हुए, जिसमें हजारों लाखों सैनिक शहीद हो गए। अगर हम एक होते तो शायद ऐसा नहीं होता और हमें आर्थिक नुकसान भी नहीं होता। और अगर आज हम दोनों साथ होते तो हम डेवलपिंग नहीं डेवलप्ड कंट्री होते और एक बहुत बड़ी सुपर पावर के रूप में पूरे विश्व का प्रतिनिधित्व करते। दोस्तों, हिंदुस्तान का बॉर्डर 6 देशों से और pakistan का बॉर्डर 4 देशों से लगता है। अगर हम दोनों एक होते तो ज़्यादा पावरफुल होते। क्यों? क्योंकि pakistan का जो बॉर्डर है वो india, अफगानिस्तान, ईरान और चाइना से लगता है। वहीं india का border Pakistan, Myanmar, China, Nepal, Bhutan और बांग्लादेश से लगता है। अगर हम एक देश होते ना तो हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस में भी और ज़्यादा सफल होते और हमारी इकोनॉमी फाइनेंशियली और ज़्यादा साउंड होती। और इतना ही नहीं, india और pakistan की जीडीपी यदि मिली हुई एक जीडीपी होती तो ये विश्व की थर्ड लार्जेस्ट सबसे बड़ी जीडीपी होती। इसका फायदा ना तो हिंदुस्तान को हुआ ना pakistan को हुआ, इसका फायदा तो उन देशों को हुआ जो हथियारों की सप्लाई हिंदुस्तान और pakistan को करते हैं। अमेरिका जैसे देश ने इन दोनों देशों में युद्ध के बीच में बहुत अधिक पैसा कमाया और बहुत शक्तिशाली देश के रूप में उभरकर पूरे विश्व में राज करने लगा। जैसे ही हम हिंदुस्तान और pakistan को छोड़कर दूसरे देश में जाते हैं ना, तो हम अपने आप को एक दूसरे के भाई के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन अपने देश में आकर वो एटीट्यूड ना जाने हमारे अंदर कहाँ से आता है कि हम एक दूसरे के साथी नहीं विरोधी हैं। और इस वीडियो को देखकर भी ना अभी बहुत सारे कंट्रोवर्शियल मैसेजेस आने लग जाएंगे। हिंदुस्तान के समर्थक ये बोलेंगे कि आपने ऐसा क्यों बोल दिया, pakistan के समर्थक कुछ और बोलेंगे। हर व्यक्ति अपने थॉट प्रोसेस के हिसाब से अपने विचारों को थोपने का प्रयास करेगा। लेकिन मेरा इस वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि हम एक थे, एक हैं और भविष्य में भी इसी तरह से भाईचारा और प्रेम बना रहेगा। अब मैं आपसे पूछता हूं, अपने दिल पर हाथ रख के मानवता के आधार पर बताएं, क्या हम दोनों एक दूसरे के विरोधी हैं? क्या हमारे मतभेद केवल राजनीतिक या असामाजिक तत्वों के कारण नहीं है? या क्या हम सच में अपने आप को एक दूसरे से अलग मानते हैं? क्या हम ये मानते हैं कि हम एक दूसरे के भाई हैं, थे और हमेशा रहेंगे? ये बात मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और यदि आप चाहते हैं कि ये भाईचारा निरंतर ऐसे ही चलता रहे तो इस वीडियो को हिंदुस्तान हो या pakistan, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में अपना जवाब ज़रूर लिखें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr.amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।